हेलो दोस्तों, आप सभी को स्वागत है हमारे YouTube channel advance technical knowledge पर। आज इस वीडियो बहुत खास है। आप सभी को हम बताएंगे कि एक स्विच से दो सॉकेट कैसे कंट्रोल होता है। उसका वायरिंग हम पूरा डिटेल्स में करके आपको दिखाएंगे। चलिए देखते हैं। ये जो येलो कलर का वायर है, हम इसको फेज यानी पॉजिटिव के रूप से लिया है। ये देखिए, हम स्विच के नीचे वाला जो टर्मिनल है वो इनपुट टर्मिनल है, वहाँ पे हम फेज इनपुट कर दिया। और उस स्विच का जो ऊपर वाला टर्मिनल है वो आउटपुट टर्मिनल है। जब स्विच ऑन करते हैं तो नीचे से ऊपर तक करंट कनेक्ट होके फिर आगे सप्लाई होता है। अभी देखिए, ये हम ऊपर वाला टर्मिनल से दोनों सॉकेट का जो राइट पॉइंट है उसमें हम उसको सेटिंग करेंगे। वहाँ पे एल मार्किंग रहेगा, देखिए आप, ये राइट एल मार्किंग उधर है, यानी लाइन, स्विच से लाइन यहाँ पे आ जाता है। सॉकेट को पावर सप्लाई का जो करंट पॉइंट है यानी लाइन पॉइंट वो मिल जाता है। वो सामने से हम देखेंगे ना, सॉकेट का राइट साइड पे रहेगा हमेशा पॉजिटिव लाइन यानी फेज, और लेफ्ट साइड में रहता है न्यूट्रल। क्योंकि हर इक्विपमेंट्स जो हमारा इलेक्ट्रिकल का मिलता है, फ्रिज हो, आयरन हो, वो सब का जो फेज पॉइंट है वो उनका जो टॉप रहता है, थ्री पिन टॉप, उसका राइट साइड में हमेशा करंट ही रहता है। उसी हिसाब से पूरा टोटल इलेक्ट्रिक आइटम यूज किया जाता है। अभी देखो, मैंने सॉकेट में हम अभी फेज वाला वायर को कनेक्ट करेंगे दोनों सॉकेट में। मार्केट से देखिए आप जो एक्सटेंशन कॉर्ड खरीद के लाते हैं ना, वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। कभी उसका स्विच ख़राब हो जाता है और कभी-कभी उसका वायर भी जल जाता है। लेकिन आप ऐसा अगर extension board घर पे खुद बनाएंगे, अच्छा कंपनी का स्विच सॉकेट ले आने का और अच्छा कंपनी का वायर ले आने का, बस बस हमको थोड़ा हमारा इस टेक्निक को थोड़ा फॉलो करके अब अगर बना देंगे एक एक्सटेंशन कॉर्ड ना, घर पे पाँच साल से दस साल वो आराम से चलेगा, ना स्विच में झंझट, ना सॉकेट में, ना वायर में। बहुत ज़बरदस्त टिकाऊ होता है ये मटेरियल। अब ये देखो, फेज यानी पॉजिटिव पॉइंट का कनेक्शन हो गया। अभी हम न्यूट्रल पॉइंट कनेक्शन करेंगे। दोनों सॉकेट को मिल गया स्विच, स्विच से फे, फेज मिल गया यानी लाइन मिल गया। और अभी हम दोनों सॉकेट को न्यूट्रल देंगे। स्विच कभी न्यूट्रल कंट्रोल नहीं करता है, ठीक है। स्विच में कभी न्यूट्रल नहीं डालने का। ये जो है न्यूट्रल पॉइंट है, एन लिखा रहेगा उधर। देखिए डायरेक्ट न्यूट्रल पॉइंट आया है वहाँ पे, डायरेक्ट वहाँ पे लगाया हम लोग न्यूट्रल। और उसके साथ और एक डायरेक्ट आउटपुट एक निकल जाएगा, दूसरा जो पार्ट है वो दूसरा सॉकेट में न्यूट्रल के पॉइंट में जॉइंट किया जाएगा।
बहुत इजी है, थोड़ा ध्यान दे के देखेंगे आप आराम से आप घर पे भी ये बोर्ड बना सकते हैं। लेकिन वीडियो कभी बीच में स्किप नहीं करने का, लेकिन तो समझ में थोड़ा दिक्कत हो जाएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है दोस्तों, प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और कहीं पे अगर कुछ दिक्कत हो रहा है आपको, कहीं पे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट बॉक्स खुला है, कमेंट ज़रूर कीजिए। अभी देखिए फेज और न्यूट्रल दोनों कनेक्शन हो गया, बोर्ड अभी बन के पूरा रेडी। अभी इसमें हम अगर कोई कुछ भी आउटपुट लगाएंगे, यानी बल्ब हो, टीवी हो, आयरन हो, सब कुछ चलेगा। अभी हम इसमें कुछ सप्लाई दे के देखेंगे। बस स्क्रू चार टाइट करना बाकी है, वो आप कर सकते हैं। मैं आपको अभी नहीं दिखा रहा हूँ इसके अंदर। अभी देखिए ये हो गया, हम एक सप्लाई दे रहे हैं बोर्ड को, करंट सप्लाई। करंट सप्लाई दे दिए। हम एक उसमें एक लोड दे के देखेंगे, कोई भी एक इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स हम लोड देंगे। मैं आपको एक इसके ऊपर एक बल्ब जला के आपको दिखा रहा हूँ। देखिए कैसे स्विच और सॉकेट का कनेक्शन हुआ, वो बराबर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है वो हमको पता चलेगा। ओके, दूसरा वाला भी चेक कर लेंगे, ये भी ओके है। धन्यवाद दोस्तों।